हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel tricky education पर। दोस्तों आपको मैंने बताया था दोस्तों आपको कि मैं आपको 2011 से लेकर के 2019 तक के सारे सीटेट के Paper solve कराऊंगा। ओके दोस्तों, तो मैंने वो स्टार्ट भी कर दिया है। दोस्तों 2011 के मैंने ईवीएस यानी पर्यावरण और बाल विकास का Paper solve करा दिया है। ओके दोस्तों, आप हमारी प्ले लिस्ट में आके देख सकते हो, या आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप जा कर के देख सकते हो। ओके दोस्तों, तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। अब मैं नेक्स्ट लेके आया हूँ हिंदी का। ओके, हिंदी 2011 का ये Paper है दोस्तों। ओके, चलिए Solve कराते हैं। और दोस्तों ध्यान पे देखिएगा, पहला क्वेश्चन क्या है हमारा दोस्तों, यानी उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। दोस्तों किस पर करती है, यानी उपचारात्मक शिक्षण की सफलता निर्भर करती है। तो देखिए ऑप्शन क्या है हमारा, भाषिक नियमों के ज्ञान पर, या समय व अवधि पर, या समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर, या उपचारात्मक शिक्षण की सामग्री पर। दोस्तों ध्यान से समझिएगा पहले, यानी उपचारात्मक शिक्षण की सफलता किस पर निर्भर करती है दोस्तों, तो वो करती है भाई समस्याओं के कारणों की सही पहचान पर। दोस्तों अगर सही पहचान नहीं कर पाओगे तब तक आप किसी का उपचार नहीं कर सकते हो अच्छे से। ओके दोस्तों, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा सही हो जाएगा दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर दोस्तों अगला क्या है हमारा, देखिए यानी मतलब ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, आगे देख लेते हैं, एक मिनट। देखिए दोस्तों आगे क्या कह रहा है, भाषा शिक्षण में पाठ्य पुस्तक, बताइए दोस्तों, एकमात्र साधन है या साध्य है या साधन है या अनावश्यक है। यानी भाषा शिक्षण में जो भाषा शिक्षण में प्राथमिक की, तो इसमें मतलब पाठ्य पुस्तक का क्या रोल है, सीधी सी बात है, ये कहना चाह रहा है। ओके दोस्तों, तो हमारा क्या है वो एकमात्र साधन है या साध्य है या अनावश्यक है या साधन है। दोस्तों ये क्या है हमारा एक साधन है। ओके, भाषा शिक्षण पाठ्य पुस्तक साधन ही तो एक पढ़ाने का जरिया है। ओके दोस्तों, यानी क्या है हमारा एक साधन है। ओके, हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों ये है ना, भाषा शिक्षण के अंतर्गत पाठ्य पुस्तक एक साधन होता है। ओके, तो ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं अपना, आगे क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए हिंदी की कक्षा में प्राय हिंदीतर भाषी बच्चे हिंदी सीखने में अनेक कठिनाइयों का सामना करते हैं, क्योंकि वे मन लगाकर हिंदी नहीं सीखते, हिंदी सीखने के प्रति उनमें अरुचि होती है, हिंदी बहुत कठिन भाषा है, प्राय हिंदी और उनकी मातृभाषा की संरचना में अंतर होता है। दोस्तों ये राइट है। दोस्तों वो तो मैं नेक्स्ट पेज किया है इसलिए आपको इस पर शो कर गया है। ओके देखिए दोस्तों, तो हमारा क्या है इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों समझिएगा हिंदी एक बहुत कठिन भाषा मतलब यानी कि चैप्टर या भाषा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ओके दोस्तों देखिए, और दोस्तों इसमें क्या कहता है, हिंदी सीखने के प्रति उसमें अरुचि है। दोस्तों ये तो उसके ऊपर डिपेंड करता है बच्चे के। ओके दोस्तों, तो इसमें क्या है कि प्राय हिंदी और उनकी जो मातृभाषा होती है दोस्तों उसकी संरचना में डिफरेंट हो जाता है, तब दोस्तों दिक्कत होती है। ओके दोस्तों, तो ये चीज़ है और कुछ नहीं। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। तो चौरानवे क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा दोस्तों, चौरानवे क्वेश्चन देख लेते हैं हम। चौरानवे क्या कह रहा है देखिए, कहानी सुनाने से क्या होगा दोस्तों, बच्चे प्रश्न होते हैं, बच्चे कक्षा में एकाग्रित होकर शांत बैठते हैं, बच्चे अनुशासित रहते हैं, बच्चों की कल्पना शक्ति व चिंतन शक्ति का विकास होता है। दोस्तों कल्पना शक्ति और चिंतन शक्ति कहीं आ जाए दोस्तों ये पॉजिटिव माना जाता है। ओके दोस्तों, तो इसे टिक मार देना है अगर ऐसे ऑप्शन दिए हुए तो। ओके दोस्तों, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों कहानी सुनाने थे यानी कहानी सुनाने से बच्चों की कल्पना शक्ति और चिंतन शक्ति का विकास होता है। ओके दोस्तों, तो हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिएगा हम पचानवे देखते हैं दोस्तों अपना। पचानवे क्या कह रहा है हमारा, बच्चों के लेखन कौशल का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी विधि सबसे बेहतर हो सकती है? दोस्तों लेखन कौशल का, ओके, तो बताइए, अपने अनुभवों को लिखना, श्रुतलेख यानी सुनकर लिखना, पाठाधारित प्रश्नों के उत्तर लिखना या सुंदर लेख का अभ्यास। दोस्तों मैंने क्या कहा था कि बच्चे के अकॉर्डिंग यानी कि बच्चे के भाव के अनुसार अगर हम बच्चे को पढ़ाएंगे दोस्तों तो बच्चा जल्दी सीख जाएगा। ओके दोस्तों, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। एन सी एफ 2005 दोस्तों ये क्लियर बताता है या कहता है, उसमें बताया गया है कि दोस्तों याद रखना कि बच्चे पर किसी भी तरह का बोझ, प्रेशर, दबाव ये चीज़ नहीं डालना है दोस्तों। ओके, बच्चे को स्वयं करके सीखने देना है, तो ये चीज़ सबसे बेस्ट तरीका है। ओके, एन सी एफ ने बिल्कुल ही निगेटिव वर्ड्सों को नकार दिया है। ओके दोस्तों, निगेटिव नहीं, कोई भी काम निगेटिव नहीं करना है, ना सोचना है, हमेशा पॉजिटिव रखना है। ओके दोस्तों, तो क्या होगा, अपने अनुभवों को लिखना दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, कौन सा हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। दोस्तों आगे देखिए, बोलना कौशल में महत्वपूर्ण है दोस्तों। क्या है बोलना कौशल होता है, संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना, स्पष्ट एवं शुद्ध उच्चारण, आलंकारिक भाषा का प्रयोग या मधुर वाणी। बताइए दोस्तों, बोलना कौशल में महत्वपूर्ण क्या होता है? तो दोस्तों बताता हूँ मैं आपको। बोलना कौशल में दोस्तों हमारा संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना। ओके दोस्तों, संदर्भ एवं स्थिति के अनुसार अपनी बात कह सकना, ये बोलना एक कौशल की महत्वपूर्ण भूमिका है। ओके दोस्तों, तो हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, बताने में क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या होती है? दोस्तों एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ी चुनौती क्या होती है? पहला ऑप्शन कह रहा है बच्चों को भाषा सीखने के महत्व से परिचित कराना, बच्चों की भाषा को संचार साधनों के प्रभाव से मुक्त रखना, भाषा साधनों का अभाव या बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के उचित रणनीतियाँ तय करना। बताइए दोस्तों, मैंने आपको ये चीज़ ध्यान रखना है दोस्तों। ये मान के चलिए कि आपको नेगेटिव वर्ड्स कहीं दिख जाए तो उसे तो पहले ही हटा दो। ओके दोस्तों, ये चीज़ ध्यान रखना है। ओके, ध्यान रखो दोस्तों, यानी कि तो इसमें क्या होगा हमारा, इसका इसने क्या कहा था, एक भाषा शिक्षक के रूप में सबसे बड़ा चुनौती क्या होती है दोस्तों? तो वो चुनौती ये होती है कि बहुभाषिक कक्षा के शिक्षण के लिए उचित रणनीतियाँ तय करना। क्योंकि तो बहुभाषिक कक्षा यानी कि सारे मतलब ऑल कैटेगरी के बच्चे यानी कि मेरा कहने का सब तरह के होते हैं, कुछ विशिष्ट बालक होते हैं दोस्तों, ओके, कुछ मंद बुद्धि बालक होते हैं, तो उनकी रणनीतियाँ तय करने में ज़्यादा कठिनाई हमें करनी पड़ती है, यानी कि शिक्षक को। हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी दोस्तों हमारा सही हो जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन है, एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है? दोस्तों इसके ऑप्शन उस तरफ दिए हैं। एक समावेशी कक्षा में कौन सा कथन भाषा शिक्षण के सिद्धांतों के प्रतिकूल है, बताइए दोस्तों। चलिए देख लेते हैं दोस्तों। तो ऑप्शन दिया हमारा, बच्चे परिवेश से प्राप्त भाषा को ग्रहण करते भाषा प्रयोग में नियम बना सकते हैं, भाषा परिवेश में रहकर अर्जित की जाती है, प्रिंट समृद्ध माहौल भाषा सीखने में सहायक होता है, व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से हो सकता है या होगा। दोस्तों यही राइट है। तो व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से होगा। ओके दोस्तों, एक मिनट दोस्तों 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 तो हमारा कौन सा जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। क्यों इसने क्या था, प्रतिकूल कौन सा है, तो व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का भाषा विकास शीघ्रता से होगा। एक समावेशी कक्षा में व्याकरण के नियम सिखाने से बच्चों का विकास शीघ्रता से होगा, यह कथन भाषा सिद्धांत के प्रतिकूल है। ओके दोस्तों, चलिए आगे देख लीजिए दोस्तों। यानी कि हमारा निन्यानवे क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा, देखिए, यानी कि एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे, बताइए दोस्तों। एक बहुसांस्कृतिक कक्षा में आप एक भाषा शिक्षक के रूप में किस बात को अधिक महत्व देंगे दोस्तों? क्या पाठ्य पुस्तक के प्रत्येक पाठ को भलीभांति समझाना, या बच्चों को व्याकरण सिखाना, या स्वयं शुद्ध भाषा का प्रयोग करना, या बच्चों को भाषा प्रयोग के अधिक से अधिक अवसर देना। दोस्तों मैंने आपको बता चुका हूँ पहले ही का अवसर देना अगर कहीं आया दोस्तों तो ये मान चलिए वो हमारा 90% सही आंसर होगा। तो क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, उम्मीद करता हूँ समझ में इतना आ गया होगा दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन, प्राथमिक स्तर पर कौन सा भाषा शिक्षण का उद्देश्य नहीं है दोस्तों, यानी कि ये वन टू फिफ्थ बात बात कर रहा है, वन टू फाइव। ओके दोस्तों, तो बताइए कौन सा नहीं है, तो स्पष्टता एवं आत्मविश्वास के साथ अपनी बात कहना, वर्णमाला को क्रम से कंठस्थ करना, ध्वनि संकेत चिन्ह का संबंध बनाना, ओके दोस्तों, या विभिन्न संदर्भों में भाषा प्रयोग का प्रभावी प्रयोग करना। दोस्तों पहले ये समझो क्वेश्चन ने क्या कहा है, इसने कहा है कि नहीं है, हमें निगेटिव बताना है इसमें हमें। ओके तो दोस्तों क्या होगा हमारा, यानी कि वर्णमाला को कंठस्थ करना। ओके, हमें किसी भी चीज़ को कंठस्थ यानी रटना नहीं है। ओके दोस्तों, तो क्या होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए आगे चलते हैं दोस्तों।
उस इस सौ का हमारा होगा ऑप्शन नंबर बी। ओके दोस्तों, आगे देखते हैं चलिए, गृह कार्य के बारे में कौन सा कथन उचित है दोस्तों? गृह कार्य के बारे में तो दोस्तों देखिए, गृह कार्य अभिभावकों को व्यस्त रखने का उत्तम साधन है क्या, या बच्चों की क्षमताओं स्तर के अनुसार गृह कार्य दिया जाना चाहिए, ओके, या गृह कक्षा में किए गए कार्य का अभ्यास मात्र है, या गृह कार्य देना अत्यावश्यक है। तो बताइए दोस्तों कौन सा होगा। दोस्तों पहले तो आपको ये चीज़ रखिए, मैं बता रहा हूँ आपको कि मैंने बताया था ना कि बच्चों के अकॉर्डिंग ही हम करेंगे, ज़्यादा प्रेशर नहीं डालेंगे। अगर मान चाहिए कोई बच्चा मंदबुद्धि बालक है और अगर उससे आप बोल दो कि बीस तक पहाड़ी लिख के लाओ, उससे आते नहीं है पाँच तक भी, दोस्तों आप कैसे करा सकते हो उससे, ओके। तो ये प्रेशर नहीं डाल सकते हो कि आपको कहीं ना कहीं से करके लाना है, ओके। तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन कौन सा आएगा, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर बी हमारा सही होगा। चलिए आगे देखते हैं। ओके दोस्तों, यानी एक सौ दो क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, यानी कि क्या कह रहा है हमारा, देखिए भाषा के अभिव्यक्तात्मक कौशल हैं कौन से दोस्तों, बताइए दोस्तों। तो भाषा के, भाषा से बात की है यानी कि दोस्तों क्या सुनना बोलना है, या बोलना लिखना है, या पढ़ना लिखना है, या सुनना पढ़ना है, बताइए दोस्तों। दोस्तों आपको थोड़ा सा ध्यान दोगे तो एक चीज़ निकल के आएगी, यानी क्या है हमारा, पहले बोलेंगे उसके बाद तो लिखेंगे दोस्तों। कोई चीज़ मतलब बोल के तो पहले बोलोगे उसके बाद लिखोगे। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या होगा दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, यानी कि बोलना लिखना ये भाषा अभिव्यक्तात्मक कौशल है। ओके, क्या हमारा सुनना, सॉरी बोलना लिखना। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। एक सौ तीन क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है दोस्तों, चलो कुछ ऑप्शन के पीछे दोस्तों बता दूंगा। प्राथमिक स्तर पर बच्चों की भाषा शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य दोस्तों, ध्यान रखना निगेटिव है पूछा दोस्तों। ओके, असत्य। बच्चे समृद्ध भाषा परिवेश में सहज और स्वतः रूप से भाषा में परिमार्जन कर लेंगे। बच्चे भाषा की जटिल और समृद्ध संरचनाओं के साथ विद्यालय आते हैं। या आगे देखते हैं दोस्तों, या दोस्तों बच्चे की भाषा संकल्पनाओं और विद्यालय में प्रचलित भाषा परिवेश में विरोधाभास की भाषा सीखने में सहायक होता है, या सुधार के नाम पर की जाने वाली टिप्पणियां व निरर्थक अभ्यास से बच्चों में अरुचि उत्पन्न हो सकती है। दोस्तों इसने क्या पूछा था, असत्य है, तो हमारा क्या है, अपत्य है, ऑप्शन नंबर सी। पहले तो ये दे ही रखा है दोस्तों, ओके, क्योंकि मैंने आपको पता है कि नेक्स्ट पेज करते हुए दोस्तों ये चीज़ इतना एक क्वेश्चन दिख जाता है। ओके दोस्तों, चलिए तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके, आगे देखते हैं दोस्तों अपना, यानी कि आगे क्या कह रहा है दोस्तों, देखिए देखिए दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्या कह रहा है, भाषा कौशलों के संदर्भ में कौन सा कथन उचित है। तो पहला क्या कह रहा है, विद्यालय में केवल पढ़ना लिखना कौशलों पर ही बल देना चाहिए, या बच्चे केवल सुनना बोलना पढ़ना लिखना कौशल क्रम से ही सीखते हैं, यानी कि या भाषा के चारों कौशल परस्पर अंतर संबंधित हैं, या भाषा कौशलों के विकास में अभ्यास की अपेक्षा भाषिक नियमों का ज्ञान जरूरी है। बताइए दोस्तों। दोस्तों तो हम एक चीज़ मानने चलिए, हमारे एल एस आर डब्ल्यू यानी कि ये हमारे जो सुनना, लिखना, पढ़ना, बोलना होता है, तो ये चारों के चारों एक दूसरे से संबंधित है दोस्तों, अंतर संबंध, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, हमारा कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी दोस्तों सही हो जाएगा। चलिए ओके दोस्तों, आगे देखते हैं दोस्तों, पाठ में दिए गए चित्रों का उद्देश्य क्या उद्देश्य होता है? चित्रों से पाठ्य पुस्तक आकर्षक बनती है क्या, या चित्र पाठ की शोभा बढ़ाते हैं, या पाठ्य पुस्तक में चित्र देने का प्रचलन है, या दोस्तों चित्र अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं दोस्तों। ओके, हमारा अब तो उम्मीद करता हूँ इतना समझ में आ गया होगा दोस्तों। क्या होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि चित्र दोस्तों हमारे होते हैं जो अमूर्त संकल्पनाओं को समझने में सहायता करते हैं। ओके दोस्तों, तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं हम। दोस्तों ये हमारी एक परिवार ये दी गई है तो कविता टाइप की। ओके चलिए पहले ये पढ़ा देता हूँ, उसके बाद इसमें से आपसे आएंगे। अब न गहरी नींद में तुम सो सकोगे, गीत गाकर मैं जाग जगाने आ रहा हूँ। अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, अरुण उदयाचल फजाने आ रहा हूँ। ओके, कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम, साधना से सिहरा कर दोस्तों मुड़ते रहे तुम, अब तुम्हें आकाश में उड़ने न दूंगा, आज धरती पर बसाने आ रहा हूँ मैं। ओके दोस्तों, ये किसने लिखा है? सोहन लाल द्विवेदी जी ने। पहले ये चीज़ ध्यान रखना दोस्तों। ओके, अब देखते हैं हम क्वेश्चन। ओके दोस्तों, एक भी क्वेश्चन बनते हैं देख लेते हैं इसमें क्या दिया है। गहरी नींद में सोने का अर्थ क्या है दोस्तों, बताइए। गहरी नींद में सोने का अर्थ क्या है, पहले उसे समझो उसने क्या कहा था। क्या मृत्यु को प्राप्त करना है, या परिश्रमी होना है, या चिंतायुक्त होना है, या बेखबर होना है। दोस्तों इसने क्या कहा था? उदयचल फजाने आ रहा हूँ, कल्पना में आज तक उड़ते रहे तुम। ओके दोस्तों, इसमें क्या था? हाँ, बेखबर होकर के दोस्तों, यानी कहने का मतलब है बे निडर, यानी कि दूसरा है कोई चिंता नहीं दोस्तों। ओके, तो बेखबर के लिए दोस्तों दिया गया इसमें। ओके, तुम्हारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों देखिए, कभी लोगों को कहाँ नहीं जाने देगा। कभी जो कह रहा है वो कहाँ नहीं जाने देगा? पाताल में, अतल गहराई में, या जहाँ सूर्यास्त होता है, या दोस्तों पतन की राह पर। बताइए दोस्तों। दोस्तों उसने क्या कहा था? पतन की राह पर, ये उसमें दिया है ऊपर दोस्तों, तो कहाँ नहीं जाने देगा? पतन की राह पर। ओके चलिए इसकी अब व्याख्या बता देता हूँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। देखिए व्याख्या क्या है इसकी। कवि मानव में अपनी कविता के माध्यम से जीवंतता पैदा करता है, वह किसी को भी पतन की राह पर नहीं जाने देता। ओके दोस्तों, चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। अगला ऑप्शन क्या कह रहा है हमारा दोस्तों, अगला ऑप्शन कह रहा है क्या, देखिए कवि किस तरह के व्यक्तियों को संबोधित कर रहा है दोस्तों? जो अत्यधिक प्रेरित हैं, जो बहुत परिश्रमी हैं, जो जीवन की कठोर वास्तविकताओं से बेखबर हैं, जो आकाश की ऊंचाइयों को छू जाते हैं। दोस्तों मैंने बताया था ना, बेखबर हैं जो, आई क्वेश्चन भी कराया था ना अभी दोस्तों, तो यानी ऑप्शन हमारा सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, हमारा आगे ऑप्शन नंबर यानी कि ये देख लेते हैं दोस्तों, यानी कि वो क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, कवि लोगों को क्यों जगाना चाहता है? बताइए दोस्तों, इसमें क्या था? आपने अगर ऊपर ये थ्योरी पढ़ी, ऊपर बता चुका हूँ मैं आपको पढ़ा के, तो आपको अगर समझ में आया होगा तो पक्का कर लोगे। ओके, तो देखिए, ताकि लोग गीत सुन सकें, कवि लोगों को क्यों जगाना चाहता है? ताकि लोग गीत सुन सकें क्या, या ताकि मनुष्यों में गतिशीलता आ सके और वे प्रगति के पथ पर आगे बढ़ सकें, या सुबह हो गई है, या यह कवि का दायित्व है। बताइए दोस्तों। तो दोस्तों उसने ऐसा कुछ भी नहीं कहा, उसका कहने का तात्पर्य ये है बताने का कि ताकि मनुष्य जो है गतिशीलता आ सके और अपने प्रगति, इन प्रगति समझते हो, कहते हैं वो प्रगति पर है, यानी कि ओके, तो दोस्तों प्रगति पथ पर आगे बढ़ सके। ओके दोस्तों, तो हमारा ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों, एक सौ नौ मैंने हो चुका, एक सौ दसवां देखते हैं दोस्तों। एक सौ दसवां क्या कह रहा है? अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, पंक्ति में कौन सा अलंकार है दोस्तों? अतल अस्ताचल तुम्हें जाने न दूंगा, पंक्ति में कौन सा अलंकार है दोस्तों बताइए? क्या श्लेष है, या उपमा अलंकार है, या रूपक है, या अनुप्रास है? दोस्तों श्लेष क्या होता है? चिपका हुआ, समझते हो, फटा हुआ, यानी कि अच्छा कुछ मैच हमारे वर्ड्स का आते हैं। ओके, उपमा होता नहीं है हमारा, ये उपमा इसमें है नहीं, यहाँ उपमा में उपमा की समापना की जाती है, और रूपक अलंकार है नहीं दोस्तों। ओके, और दोस्तों फिर क्या हमारा ये है अनुप्रास अलंकार। ओके दोस्तों, क्या है हमारा अनुप्रास अलंकार, क्योंकि दोस्तों अतल अस्ताचल तुम्हें जाने दूंगा, इसमें क्या है? अनुप्रास है। ओके दोस्तों, दोस्तों आपने मैं आपको अलंकार सारे करा चुका हूँ दोस्तों। ओके, आप वीडियो की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हो, यानी चैनल की प्लेलिस्ट में देख, देख सकते हो जाकर के दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, यानी एक सौ दसवां क्या कह, एक सौ ग्यारहवां क्या कह रहा है दोस्तों? देखिए दोस्तों एक सौ ग्यारहवां कह रहा है कविता का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है, कौन हो सकता है? क्या हर्ष हो सकता है, या कोलाहल हो सकता है, या आकाश हो सकता है, या जागृति हो सकती है? बताइए दोस्तों। तो इसका क्या है? जागृति। ओके, वो क्या कर रहा है उसमें जागृति तो उत्पन्न कर रहा है उन लोगों में। ओके दोस्तों, करे बेखबर जो आदमी घूम रहे हैं दोस्तों, उन्हें उसके पथ पर ही तो लाना चाह रहा है, ये इसमें यही तो कहा गया है उसमें। ओके दोस्तों, यानी सही राह पर दोस्तों, इसमें क्या है? जागृति। ओके, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। आप देख लेते हैं अगला दोस्तों, ये क्या कह रहा है देखिए, मनु बहन ने पूरे दिन की डायरी लिखी, मनु बहन ने पूरे दिन की डायरी लिखी, लेकिन एक जगह लिख दिया सफाई बगैर बगैर की। ओके, गांधी जी प्रतिदिन डायरी पढ़कर उस पर अपने हस्ताक्षर करते थे। आज की डायरी पर हस्ताक्षर करते हुए गांधी जी ने लिखा है, काटने की गति का हिसाब लिखा जाए, मन में आए हुए विचार लिखे जाएं, जो जो पढ़ा हो उसकी टिप्पणियां लिखी जाएं, बगैर का उपयोग नहीं जाइए। डायरी में बगैर शब्द के लिए कोई स्थान नहीं है, जिसने जो पढ़ा हो वह लिखा जाए। ऐसा करने से पढ़ा हुआ कितना पच गया है यह मालूम हो जाएगा। जो बातें हुई हों वे लिखी जाएं। मनु ने अपनी गलती का एहसास किया और डायरी विद्या की दोस्तों पवित्रता को समझा, यानी कि विद्या की पवित्रता को समझा। गांधी जी ने पुनः मनु से कहा, डायरी लिखना आसान कार्य नहीं है, यह इबादत करने जैसी विद्या है। हमें शुद्ध व सच्चे रूप से प्रत्येक छोटी बड़ी घटना को निष्पक्ष रूप से लिखना चाहिए, चाहे कोई हमारे विरुद्ध ही क्यों ना हो। इससे हम मतलब हमें सच्चाई स्वीकार करने की शक्ति प्राप्त होती है। ओके दोस्तों, दोस्तों अगर आपको इतना समझ मेरे पढ़ने का ना समझ में आया हो दोस्तों, यानी कि मैं जल्दी बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों हमारा वीडियो काफ़ी लॉन्ग हो जाता है तो आपको बोरिंग फील होता है। तो दोस्तों आप वीडियो को पॉज करके दोबारा खुद पढ़ सकते हो एक बार। ओके दोस्तों, ये किसके हैं? गांधी जी के रोचक संस्मरण। ओके दोस्तों, चलिए अब आगे हम क्वेश्चन लगा लेते हैं। यानी कि दोस्तों देखिए दोस्तों, यानी कि मनु को अपनी किस गलती का एहसास हुआ दोस्तों बताइए। मनु को अपनी गलती का, यानी कि मनु को अपनी किस गलती का एहसास हुआ? उन्होंने गांधी जी की बात नहीं मानी थी। मनु ने डायरी में काटने की गति का हिसाब लिखा था। उन्होंने डायरी में सही सी बातें लिखी थी। उन्होंने डायरी में बगैर शब्द का प्रयोग किया, जो अभी बताया था मैंने बगैर, तुम्हारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। गांधी जी ने बगैर शब्द पर अपनी आपत्ति क्यों जताई दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है बगैर शब्द की जगह आ शब्द का प्रयोग सही है, या गांधी जी चाहते थे कि सही भाषा का प्रयोग हो, या बगैर शब्द में कार्य और विचार की स्पष्टता नहीं है, या वे चाहते थे कि बातों को ज्यों का त्यों लिखा जाए। बताइए दोस्तों, तो क्या कहा था उन्होंने? बगैर शब्द में कार्य और विचार की स्पष्टता नहीं है। ओके दोस्तों, यानी ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों अब देखते हैं हमें दोस्तों यानी कि हमारा एक सौ चौदहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, गांधी जी ने डायरी लिखने को इबादत करने जैसा क्यों कहा दोस्तों बताइए। तो ऑप्शन नंबर पहला कह रहा है दोनों में समय लगता है, दोनों कार्य हमारे कर्तव्यों में शामिल हैं, या दोस्तों दोनों कार्य रोज किए जाते हैं, या दोनों में सच्चाई और ईमानदारी चाहिए। दोस्तों ये तो आपको पता ही है। ओके, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके, क्या था? दोनों में सच्चाई और ईमानदारी चाहिए। ओके, चलिए दोस्तों आगे देखते हैं ऑप्शन नंबर दोस्तों यानी कि हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह, डायरी लिखना इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि दोस्तों इसमें व्यक्ति स्वयं का विश्लेषण करता है और स्वमूल्यांकन भी करता है। ओके, इससे व्यक्ति पूरे दिन किए गए जमा खर्च का हिसाब किताब कर सकता है, या गांधी से महत्वपूर्ण मानते हैं, या इससे व्यक्ति का समय अच्छा गुजर जाता है। बताइए दोस्तों, तो कौन सा होगा? यानी कि इसमें व्यक्ति स्वयं का विश्लेषण करता है और स्वमूल्यांकन भी कर सकता है, यानी ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं, हम कहते हैं क्वेश्चन नंबर दोस्तों हमारा यानी कि एक सौ सोलह, गांधी जी प्रतिदिन डायरी पढ़कर क्या करते थे दोस्तों? तो हस्ताक्षर करते थे, क्योंकि यह नियम थे, लोगों को उनकी गलती का एहसास कराते थे, डायरी पर हस्ताक्षर करते थे और यह देखते थे कि यह व्यक्ति अपने कार्य और विचार में किस दिशा में जा रहा है, या हस्ताक्षर करते थे ताकि जांच का प्रमाण दिया जा सके। बताइए दोस्तों, तो इसका हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों वे क्या करते थे, डायरी पर हस्ताक्षर करते थे और यह देखते थे कि व्यक्ति अपने कार्य और विचार में किस दिशा में चल रहा है। ओके दोस्तों, तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अब चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। दोस्तों आगे देखते हैं ऑप्शन एक सौ एक सौ सत्रह क्वेश्चन यानी कि प्रतिदिन शब्द में कौन सा समास है दोस्तों? प्रतिदिन जी तो दोस्तों पता ही होगा आपको, यानी कि इसमें, यानी इसमें क्या दोस्तों, देखो द्वंद्व समास तो है नहीं दोस्तों, द्वंद्व से समझते हो तो डैश होता है, योजक चिन्ह आता है, वो द्वंद्व होता है। और द्वैत समास समझते हो तो संख्यावाचक होते हैं। ओके दोस्तों, और तत्पुरुष समास क्या होता है दोस्तों, जब में का की के वगैरह है जो का मतलब निकलता है दोस्तों, का की के का। ओके, है जो या का की के निकलता है तो वो हमारा तत्पुरुष समास होता है। ओके, और ये बचा क्या हमारा अव्ययीभाव समास। प्रतिदिन में क्या है, अव्ययीभाव समास है। जिस समास का पहला पद पूर्व पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे अव्ययीभाव समास कहते हैं। ओके दोस्तों, हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा जाएगा, बी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। पढ़ा हुआ कितना पच गया है का अर्थ क्या था दोस्तों? तो कितना सही उच्चारण के साथ पढ़ा है, या पढ़े हुए कितना विस्मरण किया है, या पढ़ा हुआ कितना समझ में आया है, या पढ़ा हुआ कितना आत्मसात किया है। दोस्तों ऑप्शन नंबर डी आत्मसात, यानी कि स्वयं के लिए। ओके दोस्तों, तो ऑप्शन नंबर हमारा डी सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं दोस्तों, यानी कि क्वेश्चन नंबर एक सौ उन्नीस। ओके दोस्तों, क्या कह रहा है, कार्य शब्द का तद्भव रूप बताना दोस्तों। क्या सेवा होता है, क्या कारज होता है, क्या काज होता है, या काम होता है? कहते हैं काम काज, क्या तुम काम काज कर रहे हो? ओके, तो इसका तो काज हो गया, ऑप्शन नंबर सी। इसका क्या हो गया, काज। कार्य शब्द का दोस्तों तद्भव क्या है, काज। ओके दोस्तों, और देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, यानी कि इस paper का, विचार में एक प्रत्यय लगाकर शब्द बनेगा, कौन सा बनेगा? एक वैचारिक बनेगा या विचारिक बनेगा या वैचारिक बनेगा या वैचारिक बनेगा? बताइए दोस्तों कौन सा बनेगा दोस्तों? तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। ओके दोस्तों, क्योंकि हमारा क्या बनेगा दोस्तों इससे, वैचारिक। ओके, विचार में एक प्रत्यय लगा करके बनेगा वैचारिक। दोस्तों कई कई भाई बंधुओं ने हमारा लगाया होगा विचारिक। ओके दोस्तों, दोस्तों नहीं, वैचारिक बनेगा। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों आपको पता है, मैं आपको बताया था मैं आपको बहुत ही कम समय में अच्छी तैयारी कराऊंगा दोस्तों। ओके, और दोस्तों ये मान चलिए मैं आपको ई वी एस के शॉर्ट नोट्स भी कराता जा रहा हूँ। ओके दोस्तों, उसके मैं पाँच से छः चैप्टर करा दिए हैं दोस्तों। ये मान चलिए मैं ये पंद्रह दिन में यहाँ से ख़त्म करा दूंगा ई वी एस दोस्तों, और ये paper भी मैं आपको Solve करा रहा हूँ दोस्तों। ओके, मैं बाल विकास दोस्तों और ई वी एस का paper करा चुका हूँ। ये, ये दोस्तों हमारा हिंदी का था दोस्तों। और कल आपको मैं गणित दो कराऊंगा कल दोस्तों, गणित और दोस्तों यानी कि मैं आपको संस्कृत या इंग्लिश उसमें से कोई एक ले लूँगा, यानी कि दो कल आपको कराऊंगा दोस्तों। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।